बिहार के सियासी रण में अब आरक्षन का दाव भी आ गया है। जी तोड कोशिश कर रही है। रोजगार और कानून विवस्ता से लेकर घोटालों की जम कर चर्चा हो रही है। चाहेंगे कि जितनी लोगों की अबादी है उस हिसाब से लोगों को आरक्षन मिले। इसमें हमारी कोई दोराएं नहीं है। सीम नितीश कुमार ने ये भी कहा कि थारू को आरक्षन का फायदा दिलाने के लिए वो सालों से कोशिश कर रही हैं। तब से जब से वो अटल सरकार में रेल मंत्री थे। असल में यहां प्रचार करने के लिए पहुचे अनितीश के सामने थारू जाती ने पूर्जोर तरीके से आरक्षन का मसला रखा था। फ्रांस के नीस में गुरुवार को एक गिर्जा घर में हमलावर दुआरा चाकू से किये गए हमले में तीन लोगों की मौत हो गई। और फिर उसने तीन लोगों की हत्या कर दी। यह पिछले दो महीनों में फ्रांस में इस तरह का तीसरा मामला है। नाइस मेटे रखवार ने सूतर के हवाले से जानकारी दी है कि फ्रांस के नीस शहर में नोटेट रेम बिसेलिका के अंदर गुरुवार को लोगों पर हमला करने वाला टुनीशिया का नागरिक है। बिहार की सत्ता में पिछले 15 साल से काबिज जंता दल युनाइटिट के लिए बिहार विधानसबा चुनाव का दूसरा चरण सबसे एहम है। सबसे अधिक उमीदवार उतारने और अच्छी खासी संख्या में अपने पास की सिटिंग सीट बचाने की लिहास से महत्तपून है। दल के आला नेता भी इसे स्विकारते हैं। इनमें कई पुराने दिगज निताओं की अगली पीडी मैदान में हैं तो बड़ी संख्या में नए लड़ाकू पर जदियू ने दाव लगाया है। भारत चीन पर अभी तनाव बना हुआ है। इनमें के लिए पीपल्स लिबरेशन आर्मी फ्रंट लाइन सैनिको के लिए उच्छ तकनीक की विवस्ता की है। रक्षा मंतराले के परवक्ता करनल वू कियान ने पी एल ए सीमा सैनिको की लिए नए लोजिस्टिक विवस्ता के बारे में डिटेल्स शेयर की। लेकिन भारत का नाम नहीं लिया पर उनका संदेश साफ है कि वो किस तक ये बात पहुँचाना चाह रहे थे। क्योंकि पूर्विल अदाख में भारत और चीन के बीच सीमा को लेकर कई महीनों से तनाव चल रहा है। वो ने कहा कि सैनिकों के रहने के लिए सैनिकों के नए तरहा के आत्म संचालित हीट शेल्टर दिये गए हैं जो अधिकारियों और जवान दुआरा बनाये जा सकते हैं। वो ने बताया कि माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट के पहारी तापमान और 5000 मीटर से अधिकी उचाईवाले शेत्रों में इंडोर तापमान 15 डिग्री सेंटिग्रेट से अधि हो सकता है। वह इस एप का इस्तमाल आपसी कम्मुनिकेशन के लिए करेगी। एप end-to-end secure voice, text और वीडियो कॉलिंग सर्विस को सपोर्ट करेगा। यह मैसेजिंग एप Android-based internet सर्विस इस्तमाल करने वाले स्मार्टफोन के लिए होगा। रक्षामंत्राले के और से जारी बयान में कहा गया कि SAI भारत में पहले से मौझूद messaging एप जैसे WhatsApp, Telegram, समवाद और जीम्स जैसा होगा। यह है end-to-end encryption messaging protocol का उप्योग करेगा। इस वीडियो में इतना ही मैं कोमल पंजाब केसरी दिल्ली से अगर आपको हमारी ये खबर जानकारी पूर्ण लगे तो हमारे Facebook पेश पंजाब केसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। झाल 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